नेक्स्ट टॉपिक है हमारे पास Frullani's Integral. स्टेटमेंट क्या है, अगर एफ एक कॉन्टिन्यूस फंक्शन है लेकिन जीरो और इन्फिनिटी पर उसकी सिंगुलैरिटीज आ रही हैं, then integration from zero to infinity f of a x minus f of b x by x d x is equal to, ये चार ऑप्शंस हैं इसके, वो डिपेंड करता है इन कंडीशंस पर। पहली है अगर ये इंटीग्रल कन्वर्जेंट हो जीरो पर भी और इन्फिनिटी पर भी। जीरो और इन्फिनिटी दोनों पे कन्वर्जेंट होने का क्या मतलब है, हम इसको ब्रेक करेंगे जीरो टू वन और वन टू इन्फिनिटी, क्योंकि जीरो टू इन्फिनिटी है ना। अगर ये वाला इंटीग्रल भी कन्वर्जेंट हो और ये वाला इंटीग्रल भी कन्वर्जेंट हो, दोनों कन्वर्जेंट हो, तो हम कहेंगे कि इसकी वैल्यू आएगी जीरो। दूसरा केस, अगर ये वाला कन्वर्जेंट हो, ठीक है, ये वाला कन्वर्जेंट ना हो, तो इस इंटीग्रल की वैल्यू आएगी ये। तीसरा केस, अगर ये वाला कन्वर्जेंट है लेकिन ये वाला कन्वर्जेंट नहीं है तो इसकी वैल्यू आएगी ये। और फोर्थ केस, अगर ना ये कन्वर्जेंट और ना ही ये कन्वर्जेंट है तो इसकी वैल्यू आएगी ये। अब ये एफ नोट और एफ वन क्या है? एफ नोट है एफ एक्स की limit as x tends to zero और एफ वन है एफ एक्स की limit as x tends to infinity. ठीक है, तो स्टेटमेंट क्या है कि ये जो इंटीग्रल है वो इन चारों में से किसी एक के बराबर आएगा, वो डिपेंड करता है इस बात पर कि अगर दोनों कन्वर्जेंट हैं तो ये आंसर, अगर ये कन्वर्जेंट है ये नहीं तो ये आंसर, अगर ये कन्वर्जेंट है ये नहीं तो ये आंसर, और अगर दोनों में से कोई भी कन्वर्जेंट नहीं है तो ये आंसर। ठीक है, अब हम इसके ऊपर बेस्ड न्यूमेरिकल, न्यूमेरिकल देखते हैं इसके ऊपर बेस्ड। अब हम जैसे पहला क्वेश्चन है शो that this. अब इस थ्योरम में तो ये माइनस में होना चाहिए था, f of x minus f of b x, तो हमें इसको कुछ इस तरीके का बनाना है। तो हमने क्या किया, इसको टू से मल्टीप्लाई टू से डिवाइड किया और इस पे फॉर्मूला लगा दिया two sine A sine B का, तो ये हो गया cos A minus B minus cos A plus B. ठीक है, तो और इस वाले टू को हमने इस तरफ लाके आई से मल्टीप्लाई कर दिया तो टू आई इसके बराबर आ गया। वो टू इधर भी पड़ा रहता तो भी कोई इशू नहीं था। ठीक है, अब ये हमारा आ गया। ठीक, अब इसको इस क्वेश्चन से कंपैरिजन करो, f of a x minus f of b x by x. अब हमें एफ एक्स पता लगाना है। हम्म, ये है f of a minus b x और ये है f of a plus b x, तो एफ एक्स क्या बना, सिर्फ कोस एक्स। ठीक, तो हमें किसकी इंटीग्रेशन चेक करनी है, कोस एक्स बाई एक्स की जीरो टू इन्फिनिटी। ठीक है, तो एफ एक्स हो गया कोस एक्स और कोस एक्स बाई एक्स की हमें देखनी है जीरो टू इन्फिनिटी। तो हम क्या करेंगे, इसको ब्रेक करेंगे जीरो टू वन और वन टू इन्फिनिटी में। और फिर हम ये चेक करेंगे कि ये वाला कन्वर्जेंट है या नहीं है, ये वाला कन्वर्जेंट है या नहीं है। ये हम चेक करेंगे 2.2 एक्सरसाइज से और ये हम चेक करेंगे 2.3 और 2.4 एक्सरसाइज से। ठीक है, इस तरह के क्वेश्चंस हमने 2.2 में पढ़े थे और इस तरह के क्वेश्चंस हमने 2.3 और 2.4 में पढ़े थे। तो वहाँ से हमें चेक करना है कि ये दोनों कन्वर्जेंट है या इनमें से कोई एक कन्वर्जेंट है, और उस हिसाब से फिर इन चारों में से आंसर आ जाएगा। ठीक, तो इस क्वेश्चन में देखते हैं क्या है। इस क्वेश्चन में लिखा है कि this is convergent at infinity. जैसे बुक में इसका प्रूफ दिया हुआ था कि sine x by x one to infinity d x is convergent. जैसे इसका प्रूफ था बिल्कुल सेम इसका भी प्रूफ आ जाएगा कि cos x by x one to infinity d x is convergent. बिल्कुल सेम जिस, जिन, जिस तरह से इसका प्रूफ था सेम उसी तरह से इसका भी प्रूफ आ जाएगा। ठीक है, तो इसलिए लिखा है कि ये इन्फिनिटी पर तो कन्वर्जेंट है। ठीक, और आगे लिखा है इन्होंने दूसरी वाली चीज के बारे में बताया नहीं कि जीरो टू वन वाले इंटीग्रल का क्या रहा, तो वहाँ ये कन्वर्जेंट नहीं होगा, वो हमें 2.2 एक्सरसाइज के हिसाब से देखना है। ठीक, तो आगे लिख दिया देयरफॉर ये बना केस नंबर थ्री कि वन टू इन्फिनिटी वाला इंटीग्रल तो कन्वर्जेंट है लेकिन जीरो टू वन वाला कन्वर्जेंट नहीं है। ठीक है, यहाँ देखते हैं कि अगर इन्फिनिटी वाला कन्वर्जेंट है और दूसरे वाला कन्वर्जेंट नहीं है तो आंसर आता था f naught log b by a. B ये वाला कांस्टेंट, ए वही ये वाला कांस्टेंट, हमारे क्वेश्चन में है वो b plus a, a plus b और ये है ए माइनस बी, तो ये हो जाएगा f naught log a plus b by a minus b. F naught क्या है? एफ नोट है एफ एक्स की limit as x tends to zero. ठीक है, तो हमारा एफ नोट है ये एफ एक्स की limit as x tends to zero जो कि कितनी आई वन। ठीक है, बस आंसर लिख दिया f naught log a plus b by a minus b, f naught की वैल्यू पुट कर दी और ये आंसर आ गया। इसी तरह से नेक्स्ट क्वेश्चन है दिस, इसमें ये है एफ ऑफ ए एक्स, ये है एफ ऑफ बी एक्स, तो एफ ऑफ एक्स क्या बना सिर्फ ई की पावर माइनस एक्स। अब इसके लिए लिखा है कि ये भी इन्फिनिटी वाले पर कन्वर्जेंट है और दूसरे वाले पर नहीं है, तो ये भी केस थ्री बना उसी हिसाब से। एफ नोट लॉग यहाँ पर है माइनस बी कांस्टेंट और यहाँ पर है माइनस ए कांस्टेंट। ठीक है, और एफ नोट क्या था, एफ एक्स की limit as x tends to zero, ये था हमारा एफ नोट। बस इसकी वैल्यू पुट कर दी, आंसर आ गया। लेकिन इन क्वेश्चंस में आपको ये चीज पूरी प्रॉपर तरीके से करके दिखानी है कि जीरो टू वन वाला जो है एफ एक्स बाई एक्स ये कन्वर्जेंट है या नहीं है, और जो वन टू इन्फिनिटी वाला है ये कन्वर्जेंट है या नहीं है। इनके प्रॉपर प्रूफ देने हैं सारे। इसके 2.2 एक्सरसाइज के हिसाब से, इसके 2.3 या 2.4 एक्सरसाइज के हिसाब से। यहाँ तो सीधा लिख दिया कि ये वाला कन्वर्जेंट है, इन्फिनिटी वाला कन्वर्जेंट है, लेकिन ये वाला कन्वर्जेंट नहीं है, इसलिए केस थ्री लगा के ये आंसर आ गया। बट आपको इस सारे का प्रूफ देना है कि ये वाला कन्वर्जेंट क्यों नहीं है और ये वाला कन्वर्जेंट क्यों है। इसी तरह से सेम बिल्कुल हमारा ये थर्ड क्वेश्चन है। ये हो गया एफ ऑफ ए एक्स, ये हो गया एफ ऑफ बी एक्स, तो एफ ऑफ एक्स क्या बन गया, टेंजेंट इनवर्स एक्स। और जीरो टू इन्फिनिटी में इन्होंने लिखा है कि ये जीरो पर कन्वर्जेंट है, ठीक है, तो हो सकता है ये इन्फिनिटी वाले पर कन्वर्जेंट ना हो। फिर आगे लिखा है therefore by case two, case two तो वही था कि जब जीरो टू वन वाला इंटीग्रल तो कन्वर्जेंट हो लेकिन वन टू इन्फिनिटी वाला कन्वर्जेंट ना हो, ठीक है, this is divergent, ठीक। तो ये लेकिन करके दिखाना है कि जीरो टू वन वाला कन्वर्जेंट क्यों है और वन टू इन्फिनिटी वाला कन्वर्जेंट क्यों नहीं है। और एफ वन क्या था, एफ एक्स की limit as x tends to infinity, उस हिसाब से एफ वन की वैल्यू आ जाएगी। और वो जो केस टू था वो था F one log a by b, F one की वैल्यू पुट कर दी और ये आंसर आ गया।